Hello everyone, so कल है मंडे एंड uh, कल के लिए क्या ट्रेड्स बन रहे हैं nifty एंड bank nifty में, कहाँ पे बाइंग जोन्स हैं, कहाँ पे सेलिंग जोन्स हैं, हमेशा की तरह हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं सब कुछ। आपको बताया कि जो भी मेरा नेक्स्ट डे का trade प्लान होता है वो एक दिन पहले मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बता देता हूँ एंड जो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा आज उसी के बेस पे कल मैं सारे ट्रेड्स लूँगा, ठीक है। ये चीज़ आपको पता है। हमेशा की तरह वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, मेरा कल का क्या trade प्लान रहेगा। उससे पहले एक बार ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि फ्राइडे को क्या हुआ था। तो देखो फ्राइडे को हमारे दो ट्रेड्स बने थे जो मैंने आपको दिया था, राइट। nifty और bank nifty दोनों में हमारे ट्रेड्स बने थे। मैंने nifty का trade लिया था जिसमें मेरा आठ सौ, अ, एट सेवेंटी फाइव पर लोट मेरा प्रॉफिट हुआ था। यहाँ पे मैंने ब्रेकआउट पे एंट्री ली थी, राइट, और यहाँ पे इस लेवल तक का टारगेट बड़े आराम से मार्केट ने दिया। ये मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ था, ये trade मैंने आपको दिया हुआ, दिया हुआ था, bank nifty का भी trade दिया था। तो I hope आप लोगों ने प्रॉफिट कैप्चर किया होगा। इनफैक्ट लास्ट वीक की अगर हम बात करें तो लास्ट वीक मैंने, अ, तीन वीडियो बनाई थी, मंडे, अ, वेंसडे और फ्राइडे की। तीन दिन मैंने आपको trade प्लान शेयर किया था। मंडे का हमारा trade बना ही नहीं, हमारे इस वीडियो के अकॉर्डिंग trade मिला ही नहीं, क्योंकि मंडे को आपको याद होगा बहुत बड़ा गैप अप मार्केट ओपन हुआ था, तो इस दिन हमारा कोई trade नहीं बना वीडियो के अकॉर्डिंग। क्लास वाले जो सेटअप्स हैं, क्लास के से, जिन्होंने भी क्लास वगैरह ले रखी है, तो वो सेटअप जो हमारे बने थे उसके बेस पे हमने मंडे को trade लिया था। और ट्यूसडे के लिए मैंने शेयर नहीं किया। फिर वेंसडे का जो शेयर किया बहुत अच्छा यहाँ पे हमारा प्रॉफिट देखने को मिला, अगर आपने इस वीडियो के बेस पे trade किया होगा तो। एंड फ्राइडे के अकॉर्डिंग भी अपना बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ, there was no S L at all, पूरा वीक बहुत अच्छे प्रॉफिट में गया। इनफैक्ट काफ़ी सारे मेरे स्टूडेंट्स एंड काफ़ी सारे लोग आप फॉलो कर रहे हो जो पूरा वीक नो एस एल रहा है हमारा, काफ़ी अच्छे, अच्छा सा रहा है। तो अगर आपने इस वीक में मेरी ये दोनों वीडियो भी देखी होगी तो काफ़ी अच्छा खाली आपने प्रॉफिट किया होगा इस वीडियो के बेस पे भी, राइट। अब बात कर लेते हैं कि मंडे का क्या रहेगा trade प्लान। देखो सो मंडे को, अ, जो है trade हमारे जो बन रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अपने पास ये लेवल्स हैं, राइट। सबसे पहले बात करते हैं nifty की। nifty में क्या ट्रेड्स बन रहे हैं। देखो nifty के लिए सबसे पहला जो अपना trade बन रहा है हमारे पास, देखो ये सारे लेवल्स हैं nifty के लिए। एंड सबसे पहला जो हमारा trade बन रहा है nifty में, हमारे पास ये वाला लेवल है। सी ये हमारे पास लेवल है 21,006 का, 21,006 का लेवल है। अगर nifty इस लेवल के नीचे कहीं भी ओपन होता है एंड अगर इस लेवल को ऊपर ब्रेकआउट देता है, इस लेवल के ऊपर अगर क्लोजिंग मिलती है, हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं। यहाँ पे अगर इस लेवल के ऊपर जो अपना ये लेवल है, पहला trade जो अपना बन रहा है, ये जो अपना लेवल है 21,006 का लेवल जो है, अगर इस लेवल के नीचे कहीं भी nifty ओपन होता है और इस लेवल के ऊपर आके ब्रेकआउट दे दे, अगर इस लेवल के ऊपर आके कैंडल क्लोज हो जाए, तो हमारा यहाँ पे एक कॉल, अ, बाय का प्लान बना सकते हैं, जिसका हमारा फाइनल टारगेट यहाँ तक का रहेगा। फर्स्ट टारगेट ये रहेगा, राइट, एंड फाइनल टारगेट हमारा ये रहेगा। First target will be 21,053, Final target will be 21,096, right. First and second target, देखो जितने भी ट्रेड्स मेरे होते हैं आपको पता है कि मेरा उसमें दो टारगेट होता है। फर्स्ट टारगेट का मतलब होता है कि 80% लॉट्स मैं अपने यहाँ पे बुक कर लूँगा, बाकी बचे हुए 20% मैं फाइनल टारगेट के लिए वेट करूंगा, ठीक है। स्टॉप लॉस एंट्री पे लगा के फाइनल टारगेट के लिए वेट करूंगा 20% क्वांटिटी के साथ, 80% लॉट्स लेकिन मैं यहाँ पे बुक कर लूंगा। ये फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट का मतलब होता है। ये हो गया अपना पहला trade जो मेरा यहाँ पे बन रहा है। बट अगर मान लो गैप अप ओपन हो जाए nifty इस लेवल के ऊपर पहले से ही अगर ओपन हो जाए तो उस केस में क्या करूंगा मैं, देखो ये अपना लेवल है 21,006 का, अगर नीचे ओपन होगा तो ब्रेकआउट पे कॉल लूंगा। बट अगर मान लो गैप अप ओपन हो जाए इस लेवल के ऊपर पहले से ही ओपन हो जाए कहीं भी, तो उस केस में अगर इस लेवल के पास आए और इस लेवल को अगर बिना सपोर्ट लिए, इस लेवल पे बिना सपोर्ट लिए अगर नीचे आके कैंडल क्लोज हो जाए, अगर nifty हमारे इस लेवल को ऊपर ओपन होता है और नीचे आके बिना सपोर्ट लिए इस लेवल के ब्रेक कर दे नीचे, तो हम वेट करेंगे वापस ऊपर आने का, और जब वापस ऊपर आके कैंडल क्लोजिंग दे दे इस लेवल के ऊपर, हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान अगेन कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट ये एंड सेकंड टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर इस तरीके से ट्रैप करें, मतलब यहाँ पे सिंपली हमें पुट वालों को ट्रैप करना है, पुट वालों को ट्रैप करने का trade लेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ है, अगर मान लो इस लेवल पे ब्रेकआउट दे बिना ये भी चीज़, ये अगर मान लो 21,006 का जो लेवल है अगर इसके ऊपर ओपन होता है एंड अगर इस लेवल पे बिना सपोर्ट लिए नीचे ब्रेक कर दे और ऊपर आए वापस, तो trade लेंगे, जो आपको बताया इस तरीके से कॉल बाय का trade ले सकते हैं। बट ये भी हो सकता है कि इस लेवल पे सपोर्ट ले, नीचे जा ही ना, इस लेवल पे काफी अच्छे से एक सपोर्ट ले ले, ठीक है, और एक ग्रीन कैंडल बना दे। अगर सपोर्ट लेके इस लेवल पे ग्रीन कैंडल बना दे तो भी इस पॉइंट पे हम एक कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट रहेगा और ये सेकंड टारगेट रहेगा, ठीक है। अब देखो सपोर्ट लेने वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा सा रिस्की है, अगर नीचे आके ब्रेकआउट दे दे और पुट वालों को फिर हम ट्रैप करें तो वो ज़्यादा सही trade बनेगा, ठीक है। बट जो भी केस होगा हमें लेना यहाँ पे कॉल बाय का ही है, कॉल बाय का ही trade लेना है, यहाँ पे पुट का नहीं देखना है। सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट है, इस लेवल पे कॉल बाय का ही प्लान करना है, पुट का trade नहीं लेना है। दूसरा trade जो हमारा यहाँ पे बन रहा है वो है अपने पास ये लेवल्स। देखो अच्छा यहाँ पे एक और लेवल हम ड्रॉ कर लेते हैं, वो ज़्यादा हमारे लिए सही रहेगा। So let's draw a level around this point, ठीक है। देखो यहाँ पे एक और हमारा जो है trade बन सकता है, अगर मान लो ये वाला लेवल है अपने पास एक, ठीक है, 20,931 का लेवल, तो इस लेवल के ऊपर कहीं भी अगर ओपन होता है nifty, कहीं भी अगर इस लेवल के ऊपर ओपन होता है एंड इस लेवल को नीचे अगर ब्रेकआउट दे दे, पहला तो सिनेरियो ही बनेगा, पहला केस ही बनेगा, अगर इस लेवल के ऊपर ओपन होता है, इस इधर कहीं भी ओपन हो और इस लेवल पे आके सपोर्ट ले और एक ग्रीन कैंडल बनाए, अगर सपोर्ट लेके और अगर एक ग्रीन कैंडल बनाए तो हम यहाँ पे एक कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा ये लेवल एंड सेकेंड टारगेट रहेगा हमारा ये level. So first target will be 20,969, final target will be 21,006 का लेवल, ठीक है।
फर्स्ट टारगेट सेकंड टारगेट में हमेशा वही करूंगा मैं जो मैंने आपको बताया था सबसे पहले वाले trade में। 80% लॉट्स मैं बुक करूंगा, 20% लॉट्स यहाँ पे ट्रेल करूंगा, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो इस तरीके से सपोर्ट ना ले nifty, तो सिंपली क्या हो सकता है कि इस लेवल के नीचे आके ब्रेकआउट दे सकता है। 20,931 का लेवल है, इस लेवल के ऊपर कहीं भी ओपन होके और इस लेवल को अगर नीचे ब्रेक कर दे बिना सपोर्ट लिए और नीचे अगर कैंडल क्लोज हो, हम पुट का trade नहीं लेंगे, हम यहाँ पे पुट वालों को ट्रैप करेंगे, वेट करेंगे वापस इस लेवल के ऊपर आने का, और जैसे ही वापस इस लेवल के ऊपर आके क्लोजिंग मिल जाती है, हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट एंड ये अपना सेकंड टारगेट रहेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कॉल बाय का प्लान करना है और ये वाला, ये वाला trade, या तो देखो या, या तो हमारा इस लेवल के ऊपर trade बनेगा कॉल का, या तो इस लेवल के ऊपर बनेगा, दोनों में से जहां पे भी बनेगा हमें इस तरीके से प्लान करना होगा, होगा, ठीक है। तो ये दो ट्रेड्स हमारे बन रहे हैं nifty में, या तो nifty हमें यहाँ पे trade देगा या तो nifty हमें यहाँ पे देगा trade, लेकिन कॉल बाय का trade लेंगे इस लेवल पे, पुट का trade नहीं प्लान करेंगे। अब आते हैं नीचे की साइड में, अगर मान लो नीचे निकल जाए, इसकी इन केस अगर नीचे मार्केट जाता है, अगर गैप डाउन ओपन हो जाए तो उस केस में बता रहा हूँ, अगर गैप डाउन ओपन होता है, मतलब इस लेवल के नीचे अगर गैप डाउन ओपन हो जाए तो उस केस में क्या करेंगे। ये लेवल अपना 20,850 का लेवल, तो अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन ओपन होता है ना, कहीं भी इधर ओपन होता है गैप डाउन, तो इस केस में इस लेवल पे आने का वेट करेंगे। इस लेवल पे या तो मार्केट रिजेक्शन लेगा और एक रेड कैंडल बनाएगा, और अगर ऐसा करेगा हम यहाँ पे पुट बाय कर सकते हैं, जिसका first target and second target हम ये लेवल बना सकते हैं। First target will be 20,791 and final target will be 20,731, ठीक है। इस तरीके से अगर मान लो यहाँ पे रिजेक्शन ना ले, nifty सिंपली क्या करे, इस लेवल के नीचे गैप डाउन ओपन हो, 20,850 के नीचे कहीं भी ओपन हो और इस लेवल पे बिना रिजेक्शन लिए अगर ब्रेकआउट दे देता है ऊपर, बिना रिजेक्शन लिए अगर ऊपर ब्रेकआउट दे दे, हम क्या करेंगे, वेट करेंगे, कॉल बाय नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे वापस घूम फिर के वापस इस लेवल के नीचे आने का, और जैसे इस लेवल के नीचे आके क्लोजिंग मिल जाएगी हम सिंपली यहाँ पे पुट बाय का प्लान करेंगे, जिसका फर्स्ट टारगेट ये रहेगा एंड फाइनल टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा, ठीक है। यहाँ पे पुट बाय का प्लान करेंगे गैप डाउन वाले केस में। अगर साइडवेज ओपन होके इसको ब्रेक करे तो फिर हम ये, ये trade नहीं लेंगे, ओनली गैप डाउन अगर इस लेवल के नीचे होता है तो ये हम trade ये लेंगे, ठीक है। अच्छा, लास्ट वीक हमारा कोई एसएल नहीं गया है, हो सकता है इस बार एसएल भी हो जाए तो इसका भी ध्यान रखेंगे हम लोग। काफ़ी अच्छा हमने लास्ट वीक प्रॉफिट किया है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले, bank nifty का डिस्कस करने से पहले कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं पहले ही। अगर आपको बेसिक knowledge नहीं है price action की, अगर आपको चार्ट के बारे में, price action के बारे में बेसिक knowledge नहीं है, तो आप इस वीडियो के बेस पे बिल्कुल भी trade नहीं कर सकते, number one point. Second point, अगर आप मेरे trade प्लान को फॉलो करने वाले हो जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, तो Telegram चैनल का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। Telegram का लिंक जो है उसको, Telegram चैनल जो है उसको ज़रूर ज्वाइन करना है। वहाँ पे मैं आपको लाइव मार्केट के भी कुछ अपडेट्स दे दूंगा, जैसे मैं जो भी कर रहा हूँ आपको पता है, जैसे, जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे मुझे अगर पहले प्रॉफिट बुक करना पड़ रहा है या फिर मुझे थोड़ा सा होल्ड करना पड़ रहा है, वेट करना पड़ रहा है trade लेने से पहले, तुरंत ब्रेकआउट पे अगर मैं trade नहीं ले रहा हूँ, थोड़ा सा वेट कर रहा हूँ, मैं जो भी अपना लाइव trade में जो भी कर रहा हूँ वो सारा मैं Telegram पे अपडेट दे दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको Telegram चैनल पे जो अपडेट्स हैं मेरे वो भी सुनना बहुत ज़रूरी है कि मैं एग्जैक्टली क्या कर रहा हूँ, राइट।
अगर मैं कुछ ऐसी चीज़ कर रहा हूँ तो मैं आपको बता दूँ। जैसे पहले मुझे प्रॉफिट बुक करना पड़ जाए किसी रीज़न से, आ, मुझे लग रहा है कि यार नहीं अभी यहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, थोड़ा इतने में ही बुक करके निकलना पड़ेगा, तो वो सारे अपडेट्स मैं Telegram पे दूंगा। बाकी trade प्लान मेरा यही रहेगा, कुछ इस तरीके के अपडेट्स जो होंगे वो मैं Telegram पे दूंगा, जो कि सुनना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप इस वीडियो के बेस पे बिल्कुल भी trade नहीं करोगे, ठीक है। अगर आप Telegram चैनल पे नहीं हो तो इस वीडियो के बेस पे बिल्कुल trade नहीं करना। ये हो गई तीसरी सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट, अगर uh, जो भी मेरा uh, जो लिंक है, जो भी चैनल है या जो भी अकाउंट्स हैं, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखा है। अगर काफ़ी सारे फेक अकाउंट्स बने हुए हैं तो उनसे दूर रहना है। अगर किसी भी चैनल का, किसी भी ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं है, सब फेक है वो, याद रखना ये बात। जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है वही मेरा है, बाकी सब फेक है। नाउ आगे बढ़ते हैं, bank nifty का डिस्कस करते हैं। ये सारी चीज़ें थी मैंने आपको बता दी। bank nifty में हमारे क्या ट्रेड्स बन रहे हैं, bank nifty का डिस्कस करते हैं। देखो bank nifty में भी हमारे पास दो ही trade बन रहे हैं फिलहाल के लिए। bank nifty के लिए देखो अपने पास जो पहला trade बन रहा है, जो सबसे अच्छा trade बन रहा है, वो अपने पास ये लेवल, ये लेवल है अपने पास 47,303 का लेवल। तो अगर इस लेवल के नीचे कहीं भी ओपन होता है bank nifty, कहीं भी इस लेवल के नीचे ओपन हो और इस लेवल के ऊपर आके अगर ब्रेकआउट दे दे, इस लेवल के ऊपर अगर आके कैंडल क्लोज हो जाए, हम यहाँ पे कॉल बाय कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट ये लेवल एंड फाइनल टारगेट ये लेवल रहेगा, ठीक है। फर्स्ट टारगेट रहेगा 47,395 का एंड फाइनल टारगेट रहेगा 47,506 का, राइट। एंड uh, ये रहेगा अपना trade. अगर मान लो गैप अप ओपन हो जाए इन केस इस लेवल के ऊपर, अगर मान लो पहले ही गैप अप ओपन हो जाए 47,303 के ऊपर पहले से ही अगर ओपन हो जाए, तो उस केस में क्या करेंगे, इस लेवल पे आने का वेट करेंगे। इस लेवल पे आके दो चीज़ें करेगा, या तो इस लेवल पे आके सपोर्ट लेगा और एक ग्रीन कैंडल बनाएगा, और अगर ऐसा कुछ करेगा हम यहाँ पे पुट बाय कॉल बाय कर सकते हैं अगेन, जिसका अच्छा इससे पहले वाले केस में भी मैंने कॉल ही बोला था ना, ऐसा पता नहीं शायद मुझे अभी लगा कि मैंने पुट बोल दिया हो। यहाँ पे कॉल का, इससे पहले भी जो मैंने बताया था अभी इस वाले लेवल का, वो भी कॉल का ही है, अगर मैंने गलती से पुट बोला है तो, ठीक है। सो यहाँ पे कॉल बाय करेंगे अगेन, जिसका फर्स्ट टारगेट क्या बोला था मैंने कि अगर इस लेवल पे आए गैप अप ओपन होने के बाद, गैप अप ओपन होने के बाद इस लेवल पे आके अगर सपोर्ट लेता है और एक ग्रीन कैंडल बनाता है, सपोर्ट लेने के बाद सपोर्ट लेके एक ग्रीन कैंडल बनाए, तो हम यहाँ पे एक कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट एंड ये हमारा second target forty three forty seven thousand three nine five, forty seven thousand five zero six के ये दो लेवल्स हैं, फर्स्ट टारगेट सेकंड टारगेट, ठीक है। बट अगर मान लो इस लेवल पे सपोर्ट ना ले, सिंपली क्या करे, bank nifty हमारे इस लेवल के ऊपर ओपन होके नीचे बिना इस लेवल को सपोर्ट लिए, बिना इस लेवल पे सपोर्ट लिए नीचे अगर आके ब्रेकआउट दे दे, हम यहाँ पे पुट का trade नहीं लेंगे, वेट करेंगे इस लेवल के वापस ऊपर आने का, और जब वापस इस लेवल के ऊपर आके क्लोजिंग मिल जाएगी, ठीक है, घूम फिर के जैसे भी आए ऊपर आके फिर से क्लोजिंग दे देगा, तो हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान करेंगे अगेन, जिसका फर्स्ट टारगेट एंड ये सेकंड टारगेट। पुट का trade हमें इस लेवल पे नहीं लेना, ओनली कॉल बाय का ही trade प्लान कर सकते हैं इस लेवल पे। तो ये लेवल्स हैं। इसके बाद दूसरा जो trade बन रहा है वो भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, एक और चीज़ मुझे बतानी है कि, अ, वैसे तो डेली डेली प्रॉफिट होता है, तो आप में से कुछ लोग बिल्कुल भी कोई कमेंट करके करने नहीं आता, लेकिन मुझे एक चीज़ पता है कि अगर मान लो महीने में मैंने आपको अगर पंद्रह बार ट्रेड्स बताए, ठीक है, और पंद्रह में से अगर मान लो तेरह बार भी आपको प्रॉफिट होगा, तो आप में से शायद कुछ लोग, शायद कुछ लोग ही होंगे बस जो यहाँ पे आके बोलेंगे कि प्रॉफिट मुझे हुआ है, राइट। लेकिन डेली डेली प्रॉफिट करोगे आप लोग, और अगर एक दिन भी आपको एसएल हिट हो जाएगा, चाहे आपकी गलती से ही क्यों ना हुआ हो, राइट, तो आप लोग यहाँ पे आके कमेंट ज़रूर करोगे कि मेरा लॉस हो गया। तो मुझे प्रॉफिट में भी अगर आपका सुनने को मिलेगा कि हाँ मुझे प्रॉफिट हुआ है, तो बहुत अच्छा रहेगा। देखो लास्ट वीक कोई भी हमारा जो है एसएल नहीं हुआ, इनफैक्ट उससे पहले भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिटेबल रहा है। बट, uh, एनीवेज जो भी है आप लोगों की मर्जी, आपको बताना है नहीं बताना है, बट हाँ ये थोड़ा सा मुझे लगता है गलत लगता है मुझे ऐसा, uh, ऐसा हुआ नहीं है, बट मुझे पता है कि ऐसा होगा तो ऐसा ही होगा। एनीवेज एक बार और जो अपने ट्रेड्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। bank nifty का एक और trade हमारा बन सकता है। अगर मान लो ये trade बना, बहुत अच्छी बात है, सबसे अच्छा trade bank nifty का यही वाला है। दूसरा trade जो हमारा बन रहा है, एक है अपने पास ये वाला लेवल, देखो ये वाला एक लेवल है अपने पास forty seven thousand one six three का लेवल है। इस लेवल के ऊपर कहीं भी अगर bank nifty ओपन होता है एंड इस लेवल पे आके दो कंडीशन होगी इस लेवल पे, या तो इस लेवल पे आके सपोर्ट लेगा और एक ग्रीन कैंडल बनाएगा, और अगर ऐसा करेगा हम यहाँ पे कॉल बाय का trade लेंगे, कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका टारगेट रखेंगे हम इस लेवल तक का, ठीक है। अगर इस तरीके से सपोर्ट लेके आ, एक ग्रीन कैंडल बनाता है तो यहाँ तक का हम कॉल बाय का trade लेंगे, यहाँ तक का टारगेट बुक करेंगे। बट अगर मान लो सपोर्ट ना ले इस लेवल पे, इस लेवल के ऊपर कहीं भी ओपन हो और नीचे इस लेवल के आके ब्रेकआउट दे दे, सपोर्ट ना ले इस लेवल पे, बिना सपोर्ट लिए नीचे आके ब्रेकआउट दे दे, तो हम यहाँ पे पुट नहीं लेंगे, वेट करेंगे वापस ऊपर आने का, और वापस ऊपर आके कैंडल क्लोज हो जाए, हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान करेंगे, जिसका टारगेट अगेन हमारे इस लेवल तक कराएगा। ये लेवल है forty seven thousand one six three and ये लेवल है forty seven thousand three zero three। ध्यान रखना कि ये जो trade, trade है, ये trade स्कैल्पिंग trade है। हो सकता है कि यहाँ पे हम जब trade में एंट्री करेंगे तो पूरा टारगेट हमें ना मिले, this is probability, हो सकता है ऐसा, बिल्कुल हो सकता है। ये trade स्कैल्पिंग trade है। अब स्कैल्पिंग trade का मतलब क्या है कि 400 से 500 रुपए का अगर आपको पर लॉट प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है, 400 से 500 रुपए का पर लॉट अगर आपको प्रॉफिट दिख रहा है, तो चाहे आप यहाँ पे आपका दिख जाए प्रॉफिट इतना, चाहे आपको यहाँ पे इतना प्रॉफिट दिख जाए, आप लेके निकल जाओ, ठीक है। यहाँ पे आपने कहीं भी एंट्री ली, चाहे मार्केट थोड़ा सा ही ऊपर गया और आपको 400 से 500 रुपए का प्रॉफिट दिखा, आप तभी के तभी यहीं पे लेके निकल जाओ, क्योंकि ये एक स्कैल्प trade है। यहाँ पे पूरे टारगेट का वेट बिल्कुल भी नहीं करना है। जैसे ही आपको 400 या 500 रुपये का पर लॉट प्रॉफिट दिखे, लेके छोड़ दो, निकल जाओ, ठीक है। तो ये trade है आपका स्कैल्पिंग trade. बाकी अगर इस लेवल के ऊपर जाता है तो हम दोबारा trade में एंट्री कर लेंगे और अपना वो trade लेंगे जो मैंने आपको भी बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है। सो आई होप आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी कि मेरा कल का क्या trade प्लान रहेगा nifty एंड bank nifty दोनों में। एंड यस, आपके काफ़ी सारे मेरे पास मैसेज आए हैं Telegram पे जो यार जिसका रिप्लाई मैं नहीं कर पाया हूँ, तो जिनको भी सीखना है कि इस तरीके से मैं कैसे करता हूँ, तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हो। सिक्सटीन्थ दिसंबर को बैच शुरू हो रहा है नया, तो जो भी मेरा trade प्लान में जिस, जिस तरीके से मैं सारी चीज़ें करता हूँ वो सब कुछ ही मैं सिखाता हूँ क्लास में, राइट। लेवल्स कैसे ड्रॉ करना है, इन लेवल्स के बेस पे trading कैसे करनी है, प्लस अदर बाकी जो भी स्ट्रेटीजी हैं सब कुछ। तो वेबसाइट पे अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल, and bye bye, see you guys.